मैं बच्चों Dr Sachin Shukla और आज हम बहुत अच्छे तरीके से इस आईसीटी का प्रयोग करते हुए हम जानेंगे कि हम किसी त्रिभुज का अन्तः केंद्र हम कैसे पता करते हैं। तो देखिए इसकी रचना करते हैं हम, तो शुरू करते हैं। मान लीजिए हमें एक क्वेश्चन मिला है जिसके अंदर एक त्रिभुज बनाना है जिसकी भुजाएँ सात, छः और पाँच हैं। तो हमने बी सी सात सेंटीमीटर, बी को केंद्र मान के छः सेंटीमीटर चाप लगाया और सी को केंद्र मान के पाँच सेंटीमीटर का। तो जब हमने इसे मिलाया तो बाकायदा आप देख सकते हैं ए बी सी एक त्रिभुज बन के आया है जिसकी भुजाएँ छः, सात और पाँच हैं। अब हमें करना क्या होता है अन्तः केंद्र पता करने के लिए, हम इसके त्रिभुज में तीन कोण हैं ए बी सी, तो बी को कोण का अर्धक करेंगे तो बी को केंद्र मान के एक चाप लगाएँगे, जो चाप ए बी को डी पे काट रहा है और बी सी को ई पर। फिर डी को केंद्र मानकर एक चाप लगाएँगे और इसी प्रकार उसी दूरी का त्रिज्या लेकर ई को केंद्र मान के एक चाप लगाएँगे। अब देख सकते हैं दोनों चापों ने एक दूसरे को जहां काटा है, प्रतिच्छेद करा है, उसको हमने नाम दे दिया एफ। तो बी को और एफ को मिलाते हुए एक रेखा हमने आगे खींच दी है। अब यही प्रक्रिया हम जो शेष दो कोण हैं सी, सी और ए, इनके भी हम कोणों के अर्धक करेंगे और कोणों के अर्धक करने के बाद आप देखेंगे कि इनकी रेखाओं को हम देखिए किस प्रकार से हम कोणों का अर्धक कर रहे हैं। अब देखिए कोणों के अर्धक करने के बाद ये रेखाएं आप देख सकते हैं ये एक दूसरे को काट रही हैं। देखिए आप, ये आप देख सकते हैं कोण ए का अर्धक कर रहे हैं हम, और ये देखिए यहाँ इन कोणों के अर्धकों ने बाकायदा प्रतिच्छेद करा है एक जगह जाके। देखिए जहाँ मेरी इसमें पेंसिल है, इसको हमने नाम कुछ भी दे सकते हैं, हमने ओ नाम दे दिया है। तो ये जो पॉइंट है ओ, ये कहलाता है त्रिभुज का अन्तः केंद्र। तो इस प्रकार बच्चों हमने जाना कि कोणों के अर्धक खींचने पर जो प्रतिच्छेद बिंदु आता है उसे ही अन्तः केंद्र कहते हैं। मैं Dr Sachin Shukla, और आपको बच्चों इस प्रकार की रचनाएं अच्छी लगी हों तो आपसे गुजारिश मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसमें बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस आपको आगे भी देखने को मिलेंगे। आप सभी को मेरा आभार, धन्यवाद देखने के लिए मेरा वीडियो।